हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका सिया ब्लॉग में। तो आज मैं जो आपको वीडियो दिखा रही हूँ तो यहाँ के ऑक्यूपेशन के बारे में भी और कुछ पेड़ पौधों के बारे में दिखाऊंगी। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो मैं इसके साथ जो ना घास लेने गई गाय के लिए, तो ये जो इन्होंने पीठ पे बांधा हुआ है ना, ये ब्लू कलर की बास्केट, इसको इसमें ही घास लेके आते हैं ये, यानी कि पीठ पे उठा के लेके आते हैं ये। तो इसको जो है, इस बास्केट को जो है ये किल्टा बोलते हैं। तो आपको जिस चीज़ को पता होगा तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना कि आप क्या क्या बोलते हो इसे। और तो यहाँ पे मैं आपको सभी पेड़ पौधों के, यानी कि सभी तो नहीं, जो जो हैं लगे हुए हैं इस सीज़न में, जो यहाँ पे लगते हैं उसके बारे में बताऊंगी। ये जो आप देख रहे हो ना, ये नाशपाती का पेड़ है। तो छोटी छोटी नाशपातियाँ हैं जो ही हमारे, तो आप लोगों ने तो खाई होंगी जो बाजार में आती है ना बड़ी बड़ी। तो ये अभी तो ये नाशपाती जो छोटी छोटी हैं, जब ये बड़ी हो जाएंगी तो यही मार्केट में आएंगी। तो मैं आपको बता रही थी कि जो ये पीठ पे जो इन्होंने किल्टे बांध के रखे हुए हैं जिसमें घास लाते हैं ना, तो ये मुझे कह रही थी कि आ, मैं इसको बोल रही थी कि आपको जो दर्द नहीं होता है बाजुओं में जब आप उठाते हो, तो इसने कहा कि नहीं, हमें ऐसे ही कंफर्टेबल लगता है और हमसे ऐसे ही उठाया जाता है। तो मैं मैं भी अपनी सास के साथ जो हूँ घास काटने के लिए जाती हूँ। तो ऐसा नहीं कि मुझे भी घास काटने और घर का काम, जैसे कि ये खेती बाड़ी का काम नहीं आता है, मुझे भी आता है ये खेती बाड़ी का काम। जब मैं यहाँ से मतलब जाती हूँ, कोई साल में एक आधी बार जाती हूँ, तो मैं अपनी सास के साथ घास लेने के लिए मैं भी जाती हूँ। लेकिन हम जो है ना पीठ में नहीं, हम सर पे उठा के लेके आते हैं, तो हमें वैसे कंफर्टेबल कंफर्टेबल लगता है। तो ये कह रही थी कि आप लोगों को सर पे दर्द नहीं होती है कि जब आप सर पे उठाते हैं? मैं कहा नहीं, हमें वैसे कंफर्टेबल लगता है। तो अब अब अपना अपना स्वभाव है, जैसे अपना अपनी आदत है, जैसे जिसको अच्छा लगे, पर इनको ऐसे ही ठीक लगता था। तो मैं तो इन, इसको मैंने एक जब इसने घास काट लिया था तो मैं भी इसको उठाने की कोशिश कर रही थी, पर मुझसे उठाया नहीं गया, मेरे से एक तरफ से ही ये गिर गया। मैंने उस, उसने भी सही कहा क्योंकि हमें आदत नहीं है ना ये उठाने की पीठ पे। तो बस उसने मतलब रहने दे, मैं उठा लूँगी। तो बस मैं मुझे तो ऐसे शौक लगा हुआ था और कुछ नहीं मतलब। तो आगे आप देख सकते हो काफ़ी पेड़ पौधे हैं, बहुत ही हरियाली हरियाली सी नज़र आ रही थी सारी तरफ। हरा रंग वैसे भी आंखों को बहुत ही ठंडक देता है। तो आगे जो आप देख रहे हो ना, ये जो बगीचा लगा हुआ है फ्लावर का, तो ये जो फ्लावर लगे हुए हैं ये अनार के हैं, मतलब अनार के पेड़ हैं ये सारे। ऐसे बहुत ही सुंदर लग रहे थे ये फ्लावर, अभी खिले हुए थे तो बहुत ही सुंदर लग रहे थे।
ऐसा लग रहा था कि मैं मानो कि एक फूल के ना बगीचे में ही आ गई हूँ। तो अभी तो ये फ़सल तैयार नहीं होगी तो ये फ़सल जो है हमारी अगस्त और सितंबर के बीच में आती है, अनार की फ़सल। तो अभी ये देखो, अभी तो ये फ्लावर खिले हुए हैं। तो आगे इसने जो थोड़ी दूरी पर इसके खेत था, वहाँ से इसने घास काटना था। तो ये घास काटने लग पड़ी कि मैंने इसको कहा कि मैं भी करती हूँ, पर इसने मना कर दिया कि रहने दे। ये देखिए, आप देखिए कितना सुंदर है लगे। ये जो बगीचे लग रहे हैं। तो ये जो आप आगे ये जो देख रहे हो ना, ये जो फ्लावर ये जो फ्रूट लगा हुआ है तो ये पलम का है। छोटे छोटे लगे हुए हैं। तो जब ये बड़े हो जाते हैं ना तो ये मार्केट में रेड कलर के आते हैं। तो वही है ये भी। तो ये अभी तो कच्चे हैं और थोड़े थोड़े थे, कड़वे भी थे। मैंने खाया हुआ था एक भी खाया इसमें तो वो थोड़ा थोड़ा सा ना कड़वा सा टेस्ट दे रहा था। तो बस आगे देखिए अब इनका खेत भी देखेंगे, अब ये कहाँ से घास काटती हैं। तो बस अब ये घास काटने लग पड़े तो मैं बस देखने लग पड़ी। तो यहाँ पे देखिए कितना सुंदर नज़ारा था, बिल्कुल चिड़ियों की चहचहाट भी बहुत हो रही थी और बिल्कुल सुनसान सा लग रहा था यहाँ पर कि यहाँ पर पर यह है कि था बहुत शांति सी थी मन। और ये देखिए नाशपाती का पेड़, नाशपाती लगी हुई है छोटी छोटी सी लगी हुई है, फिर ये बड़ी हो जाएँगी, फिर मार्केट में आ जाएँगी। तो अभी ये देखिए यहाँ निर्मला ने घास काटा और उसकी बेटी ने भी घास काटा। ये आप ये उसके घर के पास ही था ये खेत, थोड़ा थोड़ा सा आगे चल के था तो उसके घर के पास ही था। तो देखिए यहाँ पे पहाड़ हैं, कितने अच्छे लग रहे थे ये और बहुत ही खूबसूरत से लग रहे थे ये पहाड़। देखिए। तो निर्मला तो घास काटने लगी हुई थी, बस उसने बस अब फिर चल पड़ना था क्योंकि शाम भी थी और अंधेरा भी होने वाला था। तो उसने और उसकी बेटी ने घास काट लिया। मुझे यहाँ पे ना आगे जाके ये देखिए लहसुन के खेत हैं, लहसुन का खेत, यानी कि यहाँ पर जो है ये लहसुन बिजाई की हुई है तो यही, ये भी मार्केट में ही बिकेगा। तो लहसुन के तो काफ़ी बड़ी ज़्यादा मात्रा में लगाए हुए थे लोगों ने। तो ये जो खेत होते थे इसी के बीच में इनके पेड़ पौधे यानी कि फ्रूट्स के पेड़ पौधे भी होते हैं, यानी कि एक साथ ये दो दो काम होते हैं। लेकिन जहाँ हम मेरे ससुराल वगैरह और मेरे मायके में होते हैं ना, वो वहाँ पर जो खाली होती हैं खेत, वहाँ पे नहीं ऐसा करते हैं, वहाँ पे सिर्फ फसल ही होती है, ये फ्रूट्स वगैरह नहीं लगाते हैं हम। तो मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि देखिए अनार के पेड़ भी देखो इन्होंने साथ साथ में लगाए हुए हैं, साथ साथ में फसल भी चली हुई है। तो आगे मैं ना आपको <coughs> आगे जो ना मैं तो आगे जो मैंने ना यहाँ पर एक स्ट्रॉबेरी की तरह ही लगी हुई थी, जिसको हम जंगली बेरी यानी कि जंगली स्ट्रॉबेरी कहते हैं। तो ये बहुत ही आ, मतलब ये मीठी सी होती है, बट इतनी इतनी पर अच्छी होती है, लेकिन होती स्ट्रॉबेरी की जैसी, लेकिन स्ट्रॉबेरी जो होती है ना वो खट्टे टेस्ट होता है, लेकिन इसका टेस्ट जो होता है मीठा मीठा सा होता है। तो आप भी बताना कमेंट में कि आप लोग इसे क्या कहते हैं। तो मैं तो इसको जंगली स्ट्रॉबेरी ही बोलती हूँ। तो आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना कि आप क्या क्या कहते हैं। बस यहाँ पे उसने घास काट लिया फिर ले चली। तो ये देखिए आप, मैं कह रही थी ना आपको कि ये जो है पीठ पे उठा के लेके आते हैं और कैसे लेके जाते हैं। ये देखिए ये पूरा इन्होंने भरा हुआ है, ये ऊपर ऊपर से नहीं है, नीचे भी पूरा भरा हुआ है। तो पीठ पे उठा के ले गए तो ये चढ़ाई पे, पर इनको इस तरह से ठीक लगता है। तो तभी ना हम, मैं तो इसको उठा नहीं पाई, तो अगर मैंने उठाया तो मैं एक तरफ को ही गिर गई। तो बस हम अब घर पे पहुंच गए हैं। तो इसकी बेटी ने भी घास लिया था, इन दोनों ने लेके आई थी, तो मैं तो खाली चली हुई थी तो और क्या। तो आगे देखिए पहुंच गए हैं हम घर पर, घर पे पहुंच गए। ये देखिए आप, ये, ये है स्ट्रॉबेरी, ये भी इन इन्हीं के ही घर पे लगी हुई थी स्ट्रॉबेरी, जो कि बहुत ही मीठी थी और बहुत ही टेस्टी थी ये स्ट्रॉबेरी। तो मेरी बेटी और उसका बेटा दोनों ही ये स्ट्रॉबेरी खा रहे थे, तो उसने मुझे भी दी ये स्ट्रॉबेरी खाने के लिए। तो मैंने देखा कि सच में बहुत ही अच्छी है और बहुत ही टेस्टी स्ट्रॉबेरी थी ये, बहुत मीठी सी थी ये। तो आज की वीडियो मेरी यहीं तक ही। आगे की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को subscribe जरूर करना और प्लीज़ ज़रूर बताना कि आज की वीडियो ये कैसी लगी। तो जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। Thank you.